राजधानी Ranchi के RIMS के सत्र दो हज़ार उन्नीस के छात्र छात्राओं ने मंगलवार को पुनर्मूल्यांकन यानी रिवैल्यूएशन की मांग की है। इस मांग को लेकर वो ranchi university मुख्यालय पहुंचे। छात्रों का कहना है कि एमबीबीएस फर्स्ट ईयर की परीक्षा में इतिहास में पहली बार एक साथ इतनी संख्या में छात्र फेल हुए हैं। दरअसल तीन पेपर की परीक्षाएं ली गई थी, जिसमें छिहत्तर छात्र एनाटॉमी के पेपर में फेल हो गए हैं। वहीं इस मामले को लेकर छात्र परीक्षा नियंत्रक और स्वास्थ्य मंत्री से भी गुहार लगा चुके हैं। छात्रों ने बताया कि परीक्षा नियंत्रक और वाइस चांसलर के सामने समस्या रखने के बावजूद कोई सुनवाई नहीं हुई है।
हमारा ये कहना है कि हमारे लिए स्पेशल कंसिडरेशन पे एक बार फिर से कॉपी चेक हो विथ सम लीनियंसी या रिलैक्सेशन। आप आप क्वेश्चन पेपर में कोई बदलाव कर नहीं सकते तो कम से कम कॉपी देखिए, और हमारा सारा काम प्लीज़ जल्दी हो, क्योंकि हमारा सेशन भी डिले चल रहा है, सप्ली का भी डेट आया है, तो हम स्टूडेंट्स कहाँ दौड़ते रहेंगे और कहाँ भागते रहेंगे। हमें आगे का भी पढ़ाई करना है, हमारी अपनी तैयारियाँ भी है, तो हम किसके पास दौड़ें? इस अथॉरिटी से लेके उस अथॉरिटी तक हमारा बात कौन सुनेगा? यही हमारी बस परेशानी है।
यहाँ पे जो अड़तालीस परसेंट बच्चा, मतलब छियासी परसेंट बच्चा, छियासी लोग है जो उसको डायरेक्ट फेल कर दिया गया है। तो ये तो डायरेक्ट डायरेक्ट नीट ट्वेंटी नाइनटीन के ऊपर सवाल है कि कल क्या सब सेटिंग्स आ गए हैं, क्या एग्जाम दे के कोई नहीं आया है? और क्या जिसका एक एक मार्क्स से फेल किया गया है, जो पूरे साल तक साठ प्लस लेके आए, पचहत्तर परसेंट प्लस लेके आए, उन लोग एक एक मार्क्स से फेल कर दिया जा रहा है। तो मतलब यहाँ कुछ तो बहुत बड़ा पंगा चल रहा है पेपर के साथ। और ये चल क्या रहा है कि एक सब्जेक्ट में सबको फेल कर दिया जा रहा है, ऐसे तो होता नहीं है हर बार कभी भी। तो इसके ऊपर थोड़ा देखा जाए, हमारा बस यही मांग है।
न्यूज अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। बने रहे लगातार डॉट इन के साथ।